साल 2024 की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। किस तरह का रहने वाला है 2024 आपके लिए, सितारे क्या कह रहे हैं कि कौन सी चुनौतियां 2024 में आपके लिए आ रही हैं, कौन-कौन से समाधान 2024 में आ रहे हैं, कौन सी खुशकिस्मती 2024 आपके लिए लेके आ रहा है, सारी जानकारी आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं। और ये विशेष जानकारी रहेगी तुला लग्न वालों के लिए, यानी Libra असेंडेंट वालों के लिए। ये जानकारी स्पेशली लग्न राशि के अनुसार है, ना कि आपकी चंद्र राशि, ना ही सनसाइन और ना ही आपकी नाम राशि के अनुसार। नमस्ते, मेरा नाम है Yogesh Sharma, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कृपया Subscribe जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए जनवरी महीने से शुरू करते हैं। देखिए, यूं तो सारा साल केतु बारहवें, राहु छठे और शनि जो हैं ये पांचवें घर में रहेंगे। गुरु जो हैं सप्तम घर से शुरू करके मई महीने में आपके अष्टम घर में चले जाएंगे और बाकी ग्रह भी जो हैं अपनी गति के अनुसार अपना राशि परिवर्तन करते रहेंगे और यही परिवर्तन जो है आपकी परिस्थितियों में भी परिवर्तन लेके आएगा। तो साल की शुरुआत में आपके जो लग्न लॉर्ड शुक्र हैं ये बुध के साथ है धन स्थान में। धन आएगा, लेकिन धन आएगा आपके सामर्थ्य के अनुसार, धन आएगा आपकी स्किल्स के अनुसार। आप स्किलफुल हैं, आपके पास फलाना प्रोडक्ट दुनिया को देने के लिए है, अपने ऑफिस में ये सर्विसेज ऑफर करने के लिए हैं, ये आपको उठ के कहना पड़ेगा, अपने पुराने कॉन्टैक्ट्स को रिवाइव करना पड़ेगा, तभी साल की शुरुआत आपके लिए धन के माध्यम से जोरदार हो सकती है। आप बैठे रहेंगे कोई आप तक नहीं आएगा, आपको उठ के लोगों तक जाना पड़ेगा, तभी धन आपके पास आएगा। सरल उपाय, आपने नमक की सिल्ली लेनी है और गौशाला में गायों को खिला के आनी है। ये आप साल की शुरुआत के पहले हफ्ते में कर देंगे ना तो पूरा जनवरी महीना आपके लिए सुपर फाइन महीना बन जाएगा। अब फरवरी महीने की बात करें ना तो आप देखिए जो थर्ड हाउस है ना, यहाँ पे ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है ना, ये अगेन आपके लिए धन के आगमन के रास्ते तो खोलेगा, उसी तरीके से खोलेगा जैसा मैंने जनवरी के महीने में बताया था, लेकिन सूर्य का फोर्थ हाउस में होना आपको थोड़ा सा टूरिंग करवा सकता है, परिवार से थोड़ा दूर कर सकता है और थोड़ा सा खर्च करने में आपको कंजूस बना सकता है। इस महीने में खर्चे उतने ही करिएगा जितने आपके काम कारोबार की इन्वेस्टमेंट के लिए जरूरी हैं। अपने सुख साधनों पर खर्चे मत करिएगा, नहीं तो इस महीने में आपको परेशानी हो सकती है। ओवरऑल धन के मामले में यह महीना जो है ना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। थोड़ा सा आपको अपने टेम्परामेंट पे कंट्रोल रखना है। इस महीने में आपने क्या करना है, इतने भर साबुत बादाम लेके ना, लकड़ी की शेल वाले बादाम, इसको महीने की शुरुआत में ही किसी भी मंदिर में, स्पेशली शिव मंदिर में अर्पण कराइएगा। सारा महीना हंड्रेड परसेंट आपकी फेवर में रहेगा। अब अगर मार्च महीने की बात करें तो यहाँ पे मंगल और शुक्र का जो कॉम्बिनेशन है और स्पेशली सूरज शनि का जो कॉम्बिनेशन है ना फिफ्थ हाउस में, ये कुछ अच्छा नहीं है। इसकी वजह से घर परिवार में कुछ ऐसा कलेश का वातावरण बन सकता है जिससे आपकी प्रोडक्टिविटी लूज हो जाए। घर में शांति बना के रखिए, अपने टेम्परामेंट पे कंट्रोल रखिए और सामने वाले की बातों को इग्नोर करिए, केवल और केवल तभी सारा महीना जो है आपकी फेवर में जा सकता है। गुड़ दान करिए इस महीने में। आप कितने भी क्वांटिटी में गुड़ लेके ना महीने की शुरुआत में ही किसी भी लंगर में, किसी भी मंदिर में आप डोनेट करके आइए, फिर सारा महीना जो है घर में भी शांति रहेगी और आपके जीवन में भी धन और प्रोडक्टिविटी का आगमन होता रहेगा। अब अप्रैल महीने की बात करें ना तो मंगल शनि का कॉम्बिनेशन आपके पांचवें घर में और सूर्य राहु का ग्रहण दोष जो है ये छठे घर में रहेगा। इस महीने की जो विशेष चीज़ है ना, गुरु के साथ बुध भी ज्वाइन करेंगे। महीना बहुत बढ़िया। इस महीने से अगर आपने पूरा लाभ लेना है ना तो जो आपको आता है उससे लोगों की सहायता करिए, लोगों को अच्छी सलाह दीजिए। किसी को भी जीवन में अपनी समस्या से निकलने का रास्ता बताइए। आप किसी को रास्ता बताएंगे, कुदरत आपको रास्ता बताएगी। और स्पेशली इस महीने में आपके लिए एक ऐसा उपाय है जो इस महीने में पूरी तरह से आपको चीज़ों में चीज़ों दिक्कतों से पार पाने में भी मदद करेगा और आपके लिए धन आगमन के रास्ते भी खोलेगा। तो इस महीने में आपने क्या करना है, पीपल के पेड़ पे आपने पीला सूती धागा जो है ना ये सात बार बांध के आना है और पीपल के पेड़ के नीचे हर शनिवार को सवेरे थोड़ी सी चीनी जो है स्प्रेड करके आनी है। सरल उपाय, लेकिन इस महीने के लिए आपके बहुत ही यूजफुल उपाय। अब मई महीने में आप देखिए कि आपके मंगल राहु बुध का कॉम्बिनेशन है आपकी कुंडली के कौन से घर में, छठे घर में, और बुध यहाँ पे नीच राशि के भी हो रहे हैं और शुक्र आपके जो लग्न लॉर्ड हैं ये सूर्य के साथ आ जाएंगे आपकी कुंडली के सातवें घर में। तो ये जो योग है ना, बिना बात के लोगों से वैर विरोध, लड़ाई झगड़े, एकदम से ये झगड़ों या फसादों की वजह से ना आपको बहुत ज़्यादा सफोकेशन का एहसास हो सकता है। जीवन साथी से अनबन या जीवन साथी की हेल्थ को कोई ना कोई चैलेंज, ये भी आपको इस महीने में दिख सकता है। एक सरल उपाय जो कोई भी दिक्कत आप तक पहुंचने नहीं देगा, और ये जो उपाय है ना ये भगवान शंकर से जुड़ा हुआ है। आपने इस महीने में या तो सारे दिन, नहीं तो कम से कम मंडे गाय का घी पहले लेप करिए शिवलिंग पे, फिर कच्चे दूध से स्नान करवा के आइए। ये उपाय न केवल जीवन साथी को बिल्कुल सही रखेगा बल्कि आपके काम कारोबार को और आपके ये वैर विरोध जैसे चीज़ों से नुकसान होने के आसार को भी बहुत ज़्यादा कम करेगा। अब जून महीने की बात करें तो आप देखिए मंगल हैं आपके सेवंथ हाउस में और सूर्य, शुक्र, गुरु और बुध, ये कॉम्बिनेशन आ जाएगा एट्थ हाउस। ये कोई बहुत वेलकम कॉम्बिनेशन नहीं है। ये कॉम्बिनेशन कहीं ना कहीं आपको लगेगा काम में कोई स्लो डाउन आ चुका है। इस कॉम्बिनेशन की वजह से आपको लगेगा कहीं ना कहीं धन भी अटक रहा है। दरअसल ऐसा नहीं है। इस महीने में जितना आप अपने आप को प्रूव करने की कोशिश करेंगे उतना पीछे रहते जाएंगे। इस महीने में अलूफ हो जाइए, एकदम से डिटैच हो जाइए, पूरा अपनी तरफ ध्यान दीजिए, चीज़ों को दोबारा से राइट करके दोबारा प्लान करने की कोशिश करिए। ये दरअसल कुदरत ने महीना दिया है आपको अपने जीवन को दोबारा प्लान करने के लिए। इस महीने में हर मंगलवार को घर का बना हुआ हलवा, वो हलवा जिसमें पानी की जगह पे दूध यूज़ किया गया हो, क्वांटिटी जितनी मर्जी हो, इसको लोगों में बांटना शुरू करिए। चमत्कारी उपाय जो इस महीने को आपके लिए एक रिजुविनेशन का महीना, चीज़ों को पुनर्स्थापित करने वाला महीना बनाएगी। अब आधा साल बीत चुका है, जुलाई का महीना शुरू, साल के सेकंड हाफ की शुरुआत, और सेकंड हाफ की शुरुआत में मंगल आपके जो हैं ये अभी सेवंथ हाउस में है, महीने के शुरुआती हफ्ते के बाद ये भी आठवें घर में चले जाएंगे और आपके जो लग्न लॉर्ड शुक्र हैं ये सूर्य के साथ रहेंगे आपके नौवें घर में और बुध रहेंगे आपके दसवें घर में। भाई काम कारोबार में फिर से दोबारा बाउंस बैक करने का समय आ गया और ये बाउंस बैक कोई छोटा मोटा नहीं होगा, बहुत अच्छी ग्रोथ आएगी। और ये जो ग्रोथ है ना ये आपके लिए आने वाले कई महीनों का कॉर्पस भी देके जाएगी। इवन इस महीने में कोई नया वाहन या कोई नई ज़मीन जायदाद, कोई पुरानी ज़मीन जायदाद का बेचना और नई ज़मीन जायदाद का लेना या किसी नई जगह पे शिफ्ट करना, ये चीज़ें भी इस महीने में दिख रही हैं। घर में कोई धार्मिक आयोजन होने के योग भी बन रहे हैं। इस महीने का एक सरल उपाय आपके लिए, और ये उपाय है कि आपने मीठा और नमकीन ये हर मंगलवार लोगों में बांटते रहना है। सरल उपाय और ये आपके लिए है बहुत ही ज़बरदस्त उपाय।
अब अगस्त महीने की बात करें तो शुक्र बुध का कॉम्बिनेशन आपके 12वें घर में चला गया और सूर्य 10वें घर में, तो काम बहुत बढ़िया गति से चलता रहेगा। काम में अब कुछ ना कुछ नया इन्वेस्ट करने का, कोई नई चीज़ को काम में बढ़ोतरी करने का समय। अगर आप नौकरी में हैं तो इस नौकरी में आपको या तो सीट चेंज होगी या कुछ नई जिम्मेदारी मिल सकती है, जिसकी वजह से आने वाले समय में आपको बहुत लाभ हो सकता है। हालांकि इस महीने में हेल्थ की केयर करनी है, अपने ब्लड प्रेशर की केयर करिए। लाइफस्टाइल से जितनी भी परेशानियां आती हैं ना, वो सारी की सारी परेशानियों में से कोई एक दो परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं, तो लाइफस्टाइल को थोड़ा सा डिसिप्लिन रखिए, फिर देखिएगा किस तरह से ये महीना आपके लिए एक ज़बरदस्त महीना बन जाता है। बताशे लीजिए एक मुट्ठी, अपने सर से उनको 8 बार एंटी क्लॉकवाइज घुमा के क्रश करके पीपल के पेड़ के नीचे इस महीने के सारे शनिवार फेंक के आइएगा। यह है ज़बरदस्त उपाय और ये उपाय आपको स्वस्थ भी रखेगा और इस महीने में खुशकिस्मती भी देगा। अब सितंबर महीने की बात करें तो सूरज आपके एक तो अपनी राशि के रहेंगे, इनकम के भाव में रहेंगे। बुध अभी आपके 10th house में है जो इसी महीने के मध्य में जाके आपके सूर्य को ज्वाइन करेंगे, और मंगल 9th house में, ज़बरदस्त तो ये एक योग बन रहा है और इसमें देव कृपा, ईश्वर कृपा, डिवाइन हेल्प आपको मिलती हुई दिखाई देगी। और कई काम आपको लगता होगा बिगड़ चुके हैं लेकिन बिगड़े नहीं होंगे, एंड मोमेंट पे आके वो सारे काम आपकी फेवर में जाने शुरू हो जाएंगे। इसलिए कोई काम कारोबार में या किसी भी चीज़ में अगर आपको कोई अवरुद्ध होती चीज़ लगे ना, हिम्मत मत हारिएगा, वो अल्टीमेटली आपकी फेवर में ही सेटल होंगे। हालांकि इस महीने में पुरानी कोई सोए हुए कुछ ऐसे मैटर्स जाग सकते हैं जो थोड़ा सा आपको परेशान करें, इसलिए इस महीने में आपने क्या करना है, पीला फूलों का हार आपने हर मंडे शिवलिंग पर अर्पण करना है और पूरा महीना जेब में लाल रुमाल रखिएगा, फिर देखिएगा किस तरह से कुदरत आपकी सहायता करती है। अब अक्टूबर महीना, अब यहाँ पे बुध 12वें घर में आ गए, हालांकि अपनी राशि के हैं लेकिन 12वें घर में केतु और सूर्य के साथ रहेंगे और मंगल अभी भी आपके 9th house में और शनि जो हैं ये आपके वक्री हो चुके हैं। ये कॉम्बिनेशन भी काम कारोबार के लिए ठीक नहीं है, रादर काम में थोड़ी सी आपको कमी फील हो सकती है या कहीं ना कहीं आपको लग सकता है कि मनी मैटर्स आपकी फेवर में नहीं जा रहे हैं। इस समय में आपको जो गर्दन या कंधे वाला पोर्शन है ना, इसमें भी कोई ना कोई दिक्कत आ सकती है और इवन हेयर लॉस की समस्या या स्किन से संबंधित कोई और ट्रबल भी इस महीने में आपको दिखाई दे सकती है। इस महीने में आपको किसी की गारंटी भरने में थोड़ा सा सतर्क रहना है, किसी को भी गारंटी वाउच मत करिए, नहीं तो आपको किसी ना किसी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। ये पूरा महीना आपको एक विशेष उपाय दे रहा हूँ, जो पूरा उपाय ये महीना बल्कि अगले महीने में भी आपकी पूरी सहायता करने वाला है। गौशाला में जाना है, गायों को आपने हरा चारा भी खिलाना है और हो सके तो थोड़े थोड़े ज्वार के दाने भी खिलाने हैं, क्योंकि ये जो सीज़न है ना, ये ज्वार के दानों के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल सीज़न नहीं है, हल्की सी गर्मी ही होती है इस समय में, इसलिए ज्वार के दाने थोड़े कम रखिएगा लेकिन चारे के अंदर मिक्स करके खिलाइएगा। ज़बरदस्त उपाय जो बहुत ज़्यादा आपकी सहायता करने वाला है। अब नवंबर महीने में आप देखिएगा कि आपके सूरज जो हैं नीच राशि के हैं और आपके लग्न में हैं।
ये जो समय रहेगा ना, ये दुनिया के लिए खुद को जाहिर करने का समय रहेगा। अब आपका कोई ऐसा अच्छा पहलू दुनिया के सामने आ सकता है जिसकी वजह से आपकी ब्रांड वैल्यू कई गुना बढ़े। ऑफिस में भी, अपने काम में भी, नौकरी में भी, हर जगह पे आपकी अपनी ब्रांड वैल्यू आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी। घरेलू माहौल भी अच्छा रहेगा और घर के अंदर किसी ना किसी मंगल कार्य के योग भी इस समय में बन रहे हैं। और संतान की तरफ से भी इस महीने में आपको कहीं ना कहीं कोई शुभ समाचार मिल सकता है। ये महीना स्टूडेंट्स के लिए या एस्पिरेंट्स के लिए भी एक बहुत अच्छा महीना है। इस महीने में आपने एक विशेष उपाय करना है। तांबे के लोटे में थोड़ा सा गुड़ डाल के महीने की शुरुआत में किसी भी मंदिर में अर्पण करके आइएगा। याद रखिएगा उसमें पानी नहीं डालना है। विशेष उपाय और आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल उपाय। अब साल का अंत आ गया, लास्ट महीना आ गया और ये महीना जो है ये आपके लिए बहुत ही हैपनिंग महीना रहेगा क्योंकि दसवें घर में मंगल है। फिर क्या हो गया, ये मंगल नीच राशि के हैं। दसवें घर में केवल मंगल होने की वजह से ये मंगल आपको काम कारोबार में फिर से बढ़ोतरी, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज, रेवेन्यू भी आपका बहुत बढ़िया रहेगा। बस इस महीने में आपने अंध विद्यालय में ब्लाइंड लोगों के लिए कुछ ना कुछ महीने की शुरुआत में ही भोजन दे के आना है ताकि सारा महीना आपके लिए प्रोडक्टिव भी रहे और एक सुख संपन्नता से भरपूर महीना रहे। और अगर ये उपाय आप करेंगे ना तो आने वाले 2025 की भी बुनियाद एक बहुत अच्छे तरीके से रख पाएंगे। तो दोस्तों तुला लग्न वालों के लिए ये था 2024 का हालचाल कि किस तरह का 2024 आपके लिए रहने वाला है। मैं आशा करता हूं इससे लाभ लेकर आप अपने 2024 को बहुत ही सुगम, बहुत ही बढ़िया बना पाएंगे। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।